ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री राजेंद्र राठौड़ ने Congress नेताओं पर पलटवार करते हुए कहा कि वो Congress प्रधानमंत्री के कार्यक्रम का विरोध कर रही है, जो अपने 60 साल के शासन में लोगों का भला करने के बजाय खुद को ही लाभ पहुंचाती रही। राठौड़ ने कहा कि आजादी के बाद प्रदेश की यह पहली सरकार है जिसमें करोड़ों की संख्या में लाभार्थियों ने केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ उठाया है, इसलिए Congress को जवाब देते नहीं बन रहा। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री ने एक बयान जारी कर कहा कि 60 साल तक शासन करने वाली Congress ने गरीबी हटाओ का नारा तो दिया, लेकिन गरीबी हटाने की कभी कोशिश नहीं की। ये जरूर है कि Congress के नेताओं ने अपने 60 साल के शासन में अपनी गरीबी जरूर दूर कर ली। शायद वे प्रधानमंत्री द्वारा लाभार्थियों से किए जाने वाले संवाद कार्यक्रम का विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने पूरे 60 साल के शासन में भी इतनी संख्या में लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं पहुंचाया। उन्होंने कहा कि Congress पक्ष में हो या विपक्ष में, वो सिर्फ चुनाव के समय ही दिखाई देती है। Congress की पिछली सरकार ने साढ़े चार साल तो काम नहीं किया और जब चुनाव आने लगे तो लोगों को लुभाने के लिए ये भी मुफ्त ले लो, वो भी मुफ्त ले लो जैसी योजनाएं चलाए। नतीजा ये रहा कि प्रदेशवासियों ने Congress को ऐतिहासिक हार दिखा दी। अब जब फिर चुनाव आने लगे तो साढ़े चार साल से सोई Congress के नेताओं में बयान देने की होड़ सी मच गई। हर महीने विश्लेषण किया जाता है कि कहीं उस नेता के बयान मुझसे ज्यादा तो नहीं, जबकि हम हमेशा काम करने में विश्वास करते हैं। पहले दिन से ही हमारी सरकार ने जी तोड़ मेहनत की तो आज प्रदेश के करोड़ों लोगों को सरकारी योजनाओं का लाभ मिला है। अब इससे Congress के पेट में दर्द हो तो हो।